नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अनुपम खेर अभी भी अपने दोस्त सतीश कौशिक की बात करते हुए भावुक हो जाते हैं। अनुपम खेर ने कहा कि उन्हें सतीश कौशिक के बारे में बात करना पसंद नहीं है। वो जब भी उनकी बातें करते हैं अपने आंसुओं को रोक नहीं पाते हैं। अनुपम खेर के मुताबिक वो और अनिल कपूर जब भी मिलते हैं कोशिश करते हैं कि वहाँ सतीश के नाम की चर्चा न हो, इससे दोनों अपसेट हो जाते हैं। अनुपम खेर ने एक बातचीत के दौरान बताया कि सतीश कौशिक की मौत से मैं उबर नहीं पाया हूँ। उनकी मौत ने मुझे सदमे में डाल दिया है। मेरे पिता के निधन के बाद मुझे गहरा धक्का लगा था। यश चोपड़ा के जाने के बाद भी मैं गहरे सदमे में था। मेरे सेक्रेटरी की मौत के बाद भी हिल गया था। हालांकि सतीश के निधन ने मुझे सच में अकेला कर दिया। यह एक ऐसा लॉस है जिसकी भरपाई करना असंभव है। अनुपम खेर ने आगे कहा, जब भी मैं और अनिल कपूर साथ होते हैं हम सतीश की बात करने से बचते हैं। हमें उनकी कमी साफ महसूस होती है। हमें पता होता है कि अगर हमने उनके बारे में बातें की तो सामने वाला व्यक्ति परेशान हो जाएगा। हालांकि हम भले ही उनकी चर्चा नहीं करते, लेकिन हमारे दिमाग में उनका ही ख्याल चलता है। जाहिर है कि अनुपम खेर, अनिल कपूर और सतीश कौशिक की तिकड़ी काफ़ी फेमस थी। तीनों ने एक साथ कई फिल्मों में काम किया है। तीनों काफ़ी अच्छे दोस्त भी थे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।